खबर जनबत के चित्रकूट से है जोहां आयुद्धर रामलला विराजमान प्राणपतिष्ठा समारों के लिए मनगरी के संथ भी घर घर अच्छत बाट रही हैं चित्रकूट के कामदगिरी परिक्रम मार्ग खोही में भागवत रत्र आच्वारे नवलेस दीक्षित महराज के नेतरत में अक्षत कलस्यात्रा निकाली गई इस दोरान घर घर जाकर लोगों को अक्षत दे कर निमंतरड दिया गया और लोगों से आगामी 22 जनवरी को होने वाले प्राणपतिष्ठा समारों का नियोता दिया गया आच्वारे नवलेस दीक्षित महराज ने कहा कि वर्सों की प्रतिक्षा के बाद प्रभू स्री राम का मंदिर बन कर तैयार हो रहा है हम सभी लोग 22 जनवरी को अयोध्या तो नहीं पहुंश सकते लेकिन अपने घर के आसपास मंदिरों वा घर में ग्यारा दीपक अवस्ट्र जलाएं और भगवान की आराधना करें और इस पुनीत कार्य के साक्षी बनें खोही प्रधान ने कहा कि सभी लोग प्रधान मंत्री नरेंद मोदी के आवाहन पर 11 जनवरी से आयोजित सफाई अवियान में अपने आसपास के मंदिरों की सफाई सयोग करें इससमें पूरे विश्व में एक पर सनता का विश्व ये है कि वर्सों के बाद सजियों के बाद जिसका इंतजार था वह इंतजार पूरा हो गया तो पूरे विश्व में एक खुशी की लहर है और सब जगे पूरे भारत में चावल वित्रित किये जा रहे हैं निवंतर दिये जा रहे हैं सब को कि सब लोग राम जन्भुमी कि में पधारे और जो नहीं पधार सकते तो वो हमारे प्रधानवंत्री जी का संदेश है कि राम जोती जलाकर के राम जन्भुमी का उत्साह पुड़ा करें तो आज हमारे गाम खोही में और हमारे जो शभासद हैं जो गुभिया उनके नटत्तों में हम सब लोगों ने और संग के सभी बताधिकारियों ने पूरे गाउं में जाकर के अक्षर पत्रक सब को समर्पित किया है कल फिर से ही से कलस करके और पूरे गाहों को पत्रक दिया जाएगा और चावल दे करके सब को निम्हेंतित किया जाएगा देखते रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर